Okay, in this lecture we will identify the load with the help of VSWR characteristic. तो इस केस को देखिए, ये एक VSWR characteristic है। इस कैरेक्टरिस्टिक को मैंने कहाँ से प्लॉट किया है? लोड से प्लॉट किया है। पहला नंबर का पॉइंट मैंने ये नोट किया। दूसरा नंबर का पॉइंट मैंने ये नोट किया कि इसमें minima की वैल्यू कितनी है? जीरो है। तो V, VSWR कैसे बोलते हैं? V max divided by V min. Minima की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो है। तो VSWR की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Infinity हो जाएगी। ये मैंने नोट किया। तीसरी चीज़ देखिए, ओपन सर्किट लाइन को देखिए। यहाँ पर ओपन सर्किट लाइन में ZL की वैल्यू कितनी होती है? Infinite. ओपन सर्किट के केस में क्या चीज़ मैक्सिमम होती है? वोल्टेज मैक्सिमम होता है। और ये जो ZL है वो कहाँ पर है? लोड पर है। लोड पर क्या है? ओपन सर्किट है। लोड पर क्या है? ओपन सर्किट है। तो वोल्टेज मैक्सिमम कहाँ पे मिलेगा? लोड पर मिलेगा। चलिए ठीक है, इस केस को देखिए अच्छे से। क्या आप इस पे ऐसा कह सकते हैं कि infinity is greater than 50, या ये जेड नॉट क्या है? Characteristic impedance of the transmission line है। क्या आप ऐसा नहीं बोल सकते क्या कि infinity is greater than 50, या कि दूसरे वर्ड्स में आप ऐसा बोल सकते हैं कि Z L is greater than Z naught. ये पॉइंट मैंने नोट किया और यहाँ पे लिखा, मतलब ये VSWR characteristic है किसके लिए? ओपन सर्किट Transmission Line के लिए, जिसका V, VSWR क्या होगा? Infinity होगा और Z L is greater than Z naught होगा। चलिए दूसरा केस देखिए। इस केस में minima कहाँ पे मिल रहा है? लोड पर मिल रहा है। Minima कहाँ पे मिल रहा है? लोड पे मिल रहा है और Vmax की कुछ वैल्यू है। तो चलिए VSWR की वैल्यू कितनी होगी इस केस में? Vmax divided by Vmin. Minima की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो, मतलब VSWR कितना हो गया? Infinity. दूसरी चीज़ हमने ये पहली चीज़ नोट की कि VSWR कितना मिलेगा? Infinity. दूसरी चीज़ हमने ये नोट की कि इस VSWR characteristic को हम कहाँ से प्लॉट कर रहे हैं? लोड से प्लॉट कर रहे हैं। तीसरी चीज़ आप देखिए कि शॉर्ट सर्किट Transmission Line के केस में, शॉर्ट सर्किट Transmission Line के केस में मैक्सिमम क्या मिलता है? वोल्टेज मिलता है कि करंट मिलता है? तो मेरा जवाब है करंट मिलता है। मतलब शॉर्ट सर्किट के केस में मैक्सिमम वैल्यू किसकी मिलती है? करंट की मिलती है। मतलब वोल्टेज की वैल्यू क्या मिलनी चाहिए? मिनिमम मिलनी चाहिए। शॉर्ट सर्किट कहाँ पर है? लोड पर है। लोड पर फिर मुझे क्या मिलना चाहिए? वोल्टेज की वैल्यू मिनिमम मिलनी चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पे मिल रहा है। इस फिगर को देखिए तो इस फिगर को देखने पे आपको एक चीज़ पता चलती होगी कि जेड नॉट की वैल्यू कितनी है? 50, जेड एल की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो। तो आप यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं कि Z naught is greater than Z L. तो देखिए आपने ये लिखा हुआ है। तो मैंने आपको क्या बोला हमेशा कि इन दोनों केस को याद रखिए और इनकी हेल्प से हम रेस्ट ऑफ द केसेस बनाएंगे। देखिए इस कर्व को ऊपर की तरफ शिफ्ट करिए, ऊपर की तरफ शिफ्ट किया Maxima कहाँ पे अभी भी लोड पर है, maxima कहाँ पर है अभी भी लोड पर है। दूसरी चीज़, यहाँ पे Z L is greater than Z naught था, Z L is greater than Z naught, अभी भी कुछ चेंज हुआ है क्या? नहीं। सिर्फ फ़र्क कहाँ पे आया, VSWR की वैल्यू वन से infinity के बीच में होगी इस केस में। इस केस में देखिए, इसको कर्व को ऊपर की तरफ शिफ्ट करिए, minima कहाँ पर है? लोड पर। अभी भी minima कहाँ पर है? लोड पर। इस केस में Z L is Z naught is greater than Z L था, अभी भी Z naught is greater than Z L है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फ़र्क कहाँ पे पड़ा? इस केस में VSWR infinity था, इस केस में VSWR one से infinity के बीच में है। तो इन दोनों केसेस को याद रखिए, ये दोनों अपने आप बन जाएंगे। चलिए इस लेक्चर का जो टास्क है वो अब हम देखते हैं। आप ये देखिए, एक VSWR characteristic आपको ये गिवन है। इस ये VSWR characteristic कहाँ से प्लॉट की गई है? लोड से प्लॉट की गई है, पक्की बात है। इस VSWR characteristic को आप देख के ये बोल सकते हैं कि VSWR one से infinity के बीच में होगा। आप याद करिए ये वाला केस, ये वाला केस देखिए, वन से infinity के बीच में होगा। चलिए एक चीज़ ये भी नोट करी। तीसरी चीज़ मैंने ये नोट करी कि एक maxima और एक minima के बीच में डिस्टेंस कितनी होती है? लैम्डा बाई फोर। ये मैंने नोट कर ली। इस maxima सॉरी इस minima और इस maxima के बीच में डिस्टेंस कितनी है? लैम्डा बाई फोर है। अच्छा, maxima क्या लोड पर मिला? नहीं। इस maxima और यहाँ पे यदि minima होता, यदि लोड पर minima होता तो ये डिस्टेंस क्या होती? लैम्डा बाई फोर होती। लेकिन क्या ये डिस्टेंस, क्या यहाँ पे minima मिल रहा है? नहीं। आप अच्छे से देखिए, maxima और minima के बीच में डिस्टेंस कितनी होती है? लैम्डा बाई फोर। क्या minima मिल रहा है लोड पे? नहीं। तो ये डिस्टेंस पक्की बात है लैम्डा बाई फोर से क्या होगी? कम होगी। चलिए ठीक है। क्या लोड से इस maxima की कुछ डिस्टेंस है? बिल्कुल है। तो इसको मैंने क्या दिखा दिया? एल मैक्स। और मैं ये कह सकता हूँ कि इस एल मैक्स की जो डिस्टेंस है, ये ये जो डिस्टेंस है वो लैम्डा बाई फोर से क्या होगी? कम होगी। यदि ये डिस्टेंस लैम्डा बाई फोर होती तो लोड पर मुझे क्या मिलता? minima मिलता। चलिए लोड से चले, ये कौन से नंबर का maxima है? फर्स्ट नंबर का maxima है। तो एन की वैल्यू मुझे क्या रखनी पड़ेगी? जीरो रखनी पड़ेगी। तो आप वो याद करिए वो लेक्चर कि maxima कब मिलता था। हम दो वेक्टर कंसीडर करते थे, एक वन वाला वेक्टर और एक मॉड गामा एल वाला वेक्टर। यदि मुझे maxima चाहिए तो ये एंगल कितना होना चाहिए? जीरो डिग्री होना चाहिए। तो दोनों का ओरिएंटेशन क्या हो जाएगा? सेम हो जाएगा। दोनों का ओरिएंटेशन सेम हो जाएगा तो दोनों ऐड होंगे तो मुझे कैसी वैल्यू मिलेगी? मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी। मतलब theta L minus two beta L is equal to zero मिलना चाहिए। या कि इसका जनरलाइज केस हमने ऐसा लिखा था, theta L minus two beta L is equal to two n pi, n की वैल्यू जीरो रख दीजिए तो ये आपको मिल जाएगा। चलिए ठीक है, यहाँ पे देखते हैं।
Theta L minus two beta L is equal to two n pi. कौन से नंबर का maxima? फर्स्ट नंबर का maxima. तो एन की वैल्यू क्या रखा? जीरो। कितने डिस्टेंस पे मिला? एल मैक्स डिस्टेंस पे मिला, तो एल की वैल्यू क्या रख दिया? एल मैक्स। इसको सॉल्व किया तो theta L is equal to two beta L max मिल गया। अच्छा, आपने क्या कंक्लूजन निकाला कि ये एल मैक्स की जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है वो क्या है? लैम्डा बाई फोर से कम है। तो मैंने एज्यूम कर लिया कि ये डिस्टेंस लैम्डा बाई एट है। देखिए लैम्डा बाई एट छोटा होगा लैम्डा बाई फोर से। इस इक्वेशन पे रखिए तो theta L is equal to two into two pi by lambda into lambda by eight, theta L is equal to क्या मिला? Pi by two. आप उस टेबल को याद करिए जो मैंने बताई थी कि mod gamma L less than one और एंगल जीरो से पाई के बीच में हो तो लोड क्या होगा? आर एल होगा। तो देखिए आप एंगल जीरो, एंगल, एंगल जो है, ये जो कैलकुलेटेड एंगल है, क्या जीरो से पाई के बीच में है? हाँ है। तो आप बिल्कुल बोल दीजिए ये लोड कैसा होगा? आर एल लोड होगा। कैसा लोड होगा? आर एल लोड होगा। Mod gamma L less than one और एंगल जीरो से पाई के बीच में हो तो लोड कैसा होगा? आर एल होगा। तो चलिए इसको एक और अच्छे तरीके से समझते हैं कि आप देखिए, आप इस केस को याद करिए, Vmax कहाँ पे मिल रहा है? लोड पे मिल रहा है। इस केस में VSWR कितना होगा? infinity होगा। क्यों होगा? मिनिमम वैल्यू कितनी है? ज़ीरो है। तो VSWR क्या हो गया? infinity हो गया। maxima कहाँ पे मिल रहा है? लोड पे मिल रहा है। तो आप क्या यहाँ पे बोल सकते हो Z L is greater than Z naught? हाँ बोल सकता हूँ, क्योंकि infinity is greater than fifty. चलिए इस कर्व को ऊपर की तरफ शिफ्ट कराया, याद करिए दूसरे स्टेप में ऊपर की तरफ शिफ्ट कराना है, करा दिया मैंने ऊपर की तरफ शिफ्ट। maxima कहाँ पे मिल रहा है? लोड पे मिल रहा है। maxima कहाँ पे मिल रहा है? लोड पे मिल रहा है। अभी भी condition Z L is greater than Z naught. V S फर्क कहाँ पे आएगा इन दोनों केस में? VSWR में VSWR क्या हो जाएगा? वन से infinity के बीच में आ जाएगा। तीसरे केस में देखिए maxima को किस तरफ शिफ्ट किया? लेफ्ट की तरफ शिफ्ट किया। लेफ्ट की तरफ शिफ्ट किया तो maxima को यदि मैं लेफ्ट की तरफ शिफ्ट कर दूंगा तो क्या इन्वॉल्व हो जाएगा? आपने देखा होगा अभी आर एल, आर एल लोड बोला था आपने, आर एल लोड बोला था, यानी maxima को लेफ्ट की तरफ शिफ्ट करूंगा तो क्या इन्वॉल्व हो जाएगा? एल इन्वॉल्व हो जाएगा। तो देखिए इसको ऐसे ऐसे याद रखिए, ऊपर खिसकाया, ऊपर की तरफ खिसकाया तो आर आया, और ऊपर की तरफ खिसकाया तो क्या आया? आर आया। और maxima को लेफ्ट खिसकाया, maxima को लेफ्ट खिसकाया तो क्या आ जाएगा? एल आ जाएगा। तो होपफुली ये आपको समझ में आया होगा, ये characteristics में रिलेशन समझ में आया होगा। इस लेक्चर में इतना ही। In next lecture we will see the next part of this lecture. Thank you very much.